हेलो मेरे प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ के बाद कौन सा करियर चूज करें, ये है एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एक स्टेपिंग स्टोन होता है आपके पूरे लाइफ के लिए, क्योंकि एक करियर आपकी पूरी ज़िंदगी बना भी सकता है और एक गलत आपका एक चुनाव आपका करियर बिगाड़ भी सकता है और लाइफ में आपको दे सकता है बहुत ज़्यादा टेंशन। तो law एक ऐसा करियर है जो अगर आप सोचते हो आप करना चाहते हो तो उसके लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। क्लैट जैसे एक ऑप्शन हो गया, एलेट एक ऑप्शन हो गया, सिम्बायोसिस एक ऑप्शन है। वैसे ही एक ऑप्शन आपके पास उभर के आता है जिसको हम बोलते हैं महाराष्ट्र सीईटी। महाराष्ट्र सीईटी आपको फाइव ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम देता है law में। लेकिन ये एग्जाम होता कब है, क्या इसका सिलेबस है, कैसे इसकी प्रिपरेशन करें, क्या Strategy होनी चाहिए, ये सारे के सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपके दिमाग में घूमना चालू हो चुके होंगे। और अगर आपके दिमाग में ये सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं तो उसका स्टॉप सोल्यूशन आ गया है आपके सामने ये वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा, आप लोगों के साथ मैं भी हूं। लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं, जब फाइव ईयर प्रोग्राम की हम बात करते हैं तो फाइव ईयर प्रोग्राम हमेशा इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इन पाँच साल में आप इतना सब कुछ सीख जाते हो कि आप एक आ, कहते हैं ना थ्रेशोल्ड पे खड़े होते हो, जिस थ्रेशोल्ड को क्लियर करते ही आप लॉन्च पैड पे बिल्कुल उस जेट की तरह ऊपर चले जाते हो और अपना करियर इतनी ऊंचाइयों तक ले जाते हो जहां से आपकी पूरी की पूरी लाइफ बहुत अच्छी बन जाती है। लेकिन उससे पहले ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि learn from yesterday, live for today, hope for tomorrow. The important thing is not to stop questioning. This is very important. आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि अपने सारे ऑप्शंस हम खुले रखें। आप लोग क्लैट का पेपर दे रहे हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्लैट के पेपर, एलेट के पेपर के साथ साथ आपको बाकी पेपर्स के साथ भी तैयारी करते रहना चाहिए, क्योंकि कोई भी ऑप्शंस आपको छोड़ना नहीं है। वो कहते हैं ना, do not leave any stone unturned. उसी के लिए ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप हर दिन अपने आप से सवाल पूछें, लोगों से सवाल पूछें, क्योंकि यही चेंज जो है और ये क्वेश्चंस है, क्यूरियोसिटी है, यही आपको आकर बेहतर इंसान बनाती है। तो अगर हम देखें इसमें आपके पास आता क्या क्या है इस पेपर में, तो आपके पास legal aptitude and legal reasoning के 40 क्वेश्चन आते हैं, general knowledge and current affairs के 30 क्वेश्चन आते हैं, लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग के लिए 40 क्वेश्चन आते हैं, इंग्लिश के 30 क्वेश्चन आते हैं और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड के 10 क्वेश्चन आते हैं। अब आधे से ज़्यादा बच्चे तो इसी बात को देख के घबरा जाते हैं कि ओ भाई साहब यहाँ तो मैथमेटिकल एप्टीट्यूड है, हमसे तो नहीं होगा। लेकिन क्या मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में क्लास इलेवन ट्वेल्थ का यहाँ पे इंपॉर्टेंस है या नहीं, सब कुछ बताऊंगा आपको थोड़ी देर में। तो सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और एंड तक मेरे साथ बने रहिएगा। तो आगे अगर हम देखें तो आपका पेपर ये होगा कब। एक टेंटेटिव स्केड्यूल जो इन्होंने निकाला है, एग्जाम कैलेंडर निकाला है State common entrance test cell Mumbai ने, तो उसके हिसाब से आपका पेपर ये महाराष्ट्र एलएलबी 5 इयर्स का होने वाला है 7 मई से। जी हाँ, Tuesday and Wednesday seventh and eighth May को आपका पेपर ये होगा। तो इन दोनों में से डेट्स में कोई से भी दिन आपका पेपर ये हो सकता है और दोनों दिन भी हो सकता है। Mode of the paper is online, क्योंकि ये ऑनलाइन पेपर होगा। अब इस पेपर में आपके पास आता क्या क्या है। Legal aptitude and legal reasoning में this section will test candidates interest towards the study of law, legal aptitude and problem solving aptitude. Questions will be framed in the help of legal propositions. So facts, judgments, ऐसे वाले क्वेश्चन जो आते हैं, contract, torts, uh, IPC, Hindu marriage act, ये वाली जो टाइप के क्वेश्चंस हैं ये आपके पास देखने को मिलेंगे। Some prepositions may not be true in the real sense. Candidates will have to assume truth of these prepositions and answer the questions drawing well supported conclusions. ये चीज आपके सामने जरूर आएगी और ये आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी यहाँ पर। लेकिन अगर आप लोगों ने अभी से प्रिपरेशन शुरू कर दी इसके लिए तो आप ये पेपर आराम से निकाल सकते हैं। अगर आपको मैं बताऊं हिस्ट्री जो रिजल्ट्स की रही है Adda247 में, खासकर इस एग्जाम के लिए, वो बहुत अच्छी रही है। हमारे बहुत सारे बच्चे अलग-अलग कॉलेजेस में जो महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी के अंदर आते हैं वहाँ से जाकर अभी अपना लॉ परस्यू कर रहे हैं। उसके बाद general knowledge with current affairs में आपके पास history like ancient, medieval and modern, geography, general science, economics, civics, current affairs of the past 1 year. The subject is to assess the knowledge of the recent happening and awareness of the world. ये सारी चीजें आपसे पूछी जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको लगता है कि जैसे इस साल आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं related to awards, related to any, uh, national awards हुए थे इस बारी, uh, कोई स्पोर्ट्स रिकग्निशंस हुए थे, लिटरेचर में बुक्स एंड ऑथर्स के बारे में पूछा जा सकता है, हिस्ट्री में आपसे स्टैटिक जी के पूछी जा सकती है कि बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था या फिर ये इंसिडेंट हिस्ट्री में हमारे कब हुआ था। मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन आ सकते हैं आपके पास, ज्योग्राफी, जनरल साइंस से क्वेश्चन आ सकते हैं, ये डिजीज किससे होती है या फिर, अ, अ, डेफिशिएंसी ऑफ this vitamin से क्या चीज़ हो सकता है, ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। अ, सिविक्स में आपसे प्रियम्बल के बारे में पूछा जा सकता है, आपसे फंडामेंटल राइट्स के बारे में पूछा जा सकता है, आपसे ज्योग्राफी में अलग-अलग, अ, you know dimensions हैं हमारे, जो रेंजेस हैं या सीज हैं ये कहाँ पर हैं, क्या चीज़ है, उनके बारे में पूछा जा सकता है। आपसे, अ, यूएन के बारे में पूछा जा सकता है, यूनाइटेड नेशंस के बारे में पूछा जा सकता है। यहाँ से आपसे नीति आयोग जैसे था उसकी चेयरमैनशिप कौन है या फिर ex officio chairman of Rajya Sabha, Lok Sabha ये कौन है, ये पूछा जा सकता है आपसे <coughs> चीजें। ज्योग्राफी के बाद करंट अफेयर्स में आपसे जो अभी रिसेंटली पास्ट 1 ईयर में कोई भी मेजर इवेंट अगर हुआ हो तो उसके बारे में भी आपके बारे से पूछा जा सकता है। लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग में आपके पास कंक्लूजन्स, रीजनिंग, एनालॉजीज, जितने भी आपके पास क्वेश्चंस बेस्ड ऑन, uh, एनालॉजीज होते हैं, <coughs> जैसे आपके पास क्वेश्चन बेस्ड ऑन, लॉजिकल कंक्लूजन्स होते हैं, या फिर आपके <clears throat> questions based on series, puzzles, question based on blood relations, ऐसी चीज़ें आपसे लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग में पूछी जाती हैं। इंग्लिश में आपके पास idiom phrases, one word substitution, vocabulary, grammar, आपके पास रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। तो इसमें अगर आप देखें <coughs> 40 क्वेश्चन में ऑलमोस्ट उन्होंने आपसे तीनों सेक्शन से चीज़ें पूछी हैं, चाहे वो वोकैब हो, चाहे वो ग्रामर हो, चाहे वो रीडिंग हो, आपसे तीनों चीज़ें पूछी गई हैं। उसके अलावा मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में यहाँ पर सीधा सीधे लिखा है this section is to test the numerical ability of candidates. The mathematics question will be set from 10 standard level of various topics including profit and loss, speed, time and distance, uh, algebra, average, Venn diagram. So इसका कहने का मतलब है कि आपके पास 11 12th के मैथमेटिक्स से क्वेश्चंस नहीं आएंगे, ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके पास 10th level के आएंगे। तो इसलिए परसेंटेजेस हो गया, नंबर सिस्टम हो गया, algebra, geometry, mensuration, time speed distance, profit and loss, S I C I, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे जो कि I think, uh, are doable और आप कर सकते हैं उसकी ज़रा सी प्रैक्टिस अगर आप करें तो। लॉजिकल रीजनिंग के लिए आप एपी भारद्वाज, uh, मैथ के लिए आप, uh, आर एस अग्रवाल, एस चांद की बुक आती है वो ले सकते हैं। लीगल के लिए भी आपके पास जो बुक आती है आप वो ले सकते हैं, जो उसकी ल्यूसेंट की बुक आ सकती है वो आप ले सकते हैं। करंट अफेयर्स के लिए जीके डाइजेस्ट या फिर हमारा जो मंथली कंपेंडियम आता है वो ले सकते हैं। इंग्लिश के लिए आप वोकेबलरी के लिए word power made easy, grammar के लिए Wren and Martin and, uh, S P Bakshi की बुक ऑब्जेक्टिव इंग्लिश वो ले सकते हैं। इंग्लिश के लिए आप बुक ले सकते हैं ग्रा-, ग्राम, uh, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए प्रोफिशिएंसी इन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। और उसी के साथ साथ मैं आपको काफ़ी सारी बुक्स और मटेरियल देता रहता हूँ हमारे चैनल पर, जो पर आप जाके ले सकते हैं। शाम को 6 बजे भी एक सेशन करवाता हूँ जो आप जाके ज़रूर अटेंड करिएगा, जहाँ पर हम आपके लिए नीफ बैच में बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं। और उसके साथ साथ ही अगर आपको चाहिए और ज़्यादा असिस्टेंस और ज़्यादा आपको चाहिए हमारी ब्रिलियंट फैकल्टी का साथ और मेरा साथ एक एज अ बिग ब्रदर, आपके भैया की तरह और आपके मेंटोर की तरह, तो आप जाके हमारा विक्ट्री 2.0 बैच ले सकते हैं फॉर 5 इयर्स लॉ, जहां पर आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं। 200 hours plus of two way interactive classes, recorded videos, strategy sessions, curriculum and live doubt session, ये सब चीज़ें आपको मिलती हैं। लेकिन ये सब चीज़ें आपको आज अगर आप जाके लेते हैं तो आपको मिलता है यहाँ पर 81% का डिस्काउंट अगर आप हमारी ऐप से लेते हैं। लेकिन आज के दिन ही अगर आप सिर्फ आज जाके ये, अ, कोड लगाते हैं वाई सेवन वन थ्री तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और वो आपको लेना कैसे है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आप यहाँ जब जाते हैं तो आप mhcet पे जाएंगे, mhcet पे आपको दिखेगा ये 5 ईयर लॉ का प्रोग्राम। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जैसे ही आप व्यू ऑफर्स पे जाएंगे तो व्यू ऑफर्स पे आप कोड लगाएंगे वाई सेवन वन थ्री और आप कर देंगे अप्लाई तो ये सिर्फ छः हज़ार रुपये में है। लेकिन क्या ये आपको सिर्फ छः हज़ार रुपये में मिल रहा है? तो ये मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको ये छः हज़ार से भी कम पे चाहिए, छः हज़ार से भी कम पे आपको चाहिए तो आप हमारी ऐप पे जाएंगे, ऐप पे जाके लेंगे और कॉइन्स यूज़ करेंगे अगर आप, तो वन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिलके ये हो जाएगा एटी वन परसेंट का डिस्काउंट। लेकिन कोड सिर्फ यही लगेगा जो कि है वाई सेवन वन थ्री। तो फटाफट से ये कोड लगाइए, फ़ायदा उठाइए इसका और जुड़ जाइए मेरे साथ, क्योंकि मैं आपका दोस्त, आपका भाई बनकर आपके साथ चलूँगा और आपके लिए हेल्प करूँगा और साथ में कॉलेज के गेट तक चलेंगे और आपके एक सुनहरे भविष्य की मैं कामना ज़रूर करूँगा। तो इसके लिए जुड़े रहिएगा मेरे साथ इसमें और let's have victory together. Take care.